बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। रिस्पेक्टिव व्यूअर्स, पीपीएससी के हवाले से दो तीन लेटेस्ट अपडेट्स हैं, स्पेशली Literacy mobilizer की। जैसा कि आप सभी को पता है कि 300 से अबव पोस्टों की अनाउंसमेंट हुई थी, तो उस हवाले से आपने अपनी प्रिपरेशन को स्टार्ट कर देना है जिन जिन कैंडिडेट्स ने भी अप्लाई किया हुआ है, क्योंकि बहुत ही गुड न्यूज़ आप लोगों के साथ मैं शेयर करने जा रहा हूँ। रिटन टेस्ट के हवाले से भी कुछ अपडेट्स हैं, देन जॉब्स के हवाले से भी कुछ लेटेस्ट अपडेट्स हैं, तो आपने थोड़ा सा सब्र रखना है। इंशाल्लाह काफ़ी इन्फॉर्मेशन मैं आप लोगों को इस वीडियो में शेयर करने जा रहा हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले आप लोगों को यार वेलकम हो गया चैनल पर, क्योंकि आई थिंक दो हफ्ते ऑलमोस्ट होने वाले हैं कि मैंने वीडियो कोई भी शेयर नहीं की, चाहे प्रिपरेशन से रिलेटेड और चाहे जॉब से रिलेटेड। तो इसलिए यार दिल से माजरत, आप लोगों के इतने ज़्यादा कमेंट्स, इतने ज़्यादा मैसेज भी आए पर्सनली व्हाट्सएप पे भी, इंस्टाग्राम के थ्रू भी। तो देखिए कुछ मसरूफियत भी होती हैं, ठीक है, तो यूट्यूब तो बस ना इसमें ना वक्फा पड़ ही जाता है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आप लोगों को जॉब्स की अपडेट शेयर कर देता हूँ, दो तीन जो मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स की जॉब्स हैं। ये स्पेशली BOP के हवाले से आप सभी को पता है, मैं बैंक ऑफ पंजाब में जो भी जॉब्स आती हैं ना, नेशनल बैंक और चाहे एबीएल, इन तीन चार बैंकों की मैं आप लोगों के साथ अपडेट लाजमी शेयर करता हूँ, ठीक है। तो BOP में जॉब्स की अपडेट आई है, आपने कैरियर वाले ऑप्शन में आ जाना है। जैसे ही आप आएंगे तो आपके सामने ऐसा इंटरफेस शो हो जाएगा। थोड़ा सा आपने नीचे आना है तो यहाँ आपको काफ़ी जॉब्स मिल जाएंगी। लेकिन मैं स्पेशली जिन जॉब्स की वजह से ये मैं वीडियो बनाने जा रहा हूँ वो है टेलर की पोस्ट, ठीक है, जिसमें पंद्रह आठ दो हज़ार चौबीस लास्ट डेट है, ठीक है। ऑफिसर ग्रेड ओ जी थ्री आपको इसमें दिया जाएगा और देन अप्लाई के हवाले से ये मैं आपको फर्दर बता देता हूँ। लेकिन इसके अलावा और भी जॉब्स हैं, ठीक है। जो लेटेस्ट जॉब्स हैं वो है पर्सनल बैंकर की, पीबी इस्लामी बैंकिंग के हवाले से ऑल ओवर द पाकिस्तान के इसमें कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं। सिंपल इसमें अगर आपका ग्रेजुएशन कंप्लीट है ना तो आप अप्लाई कर सकते हैं। सोलह आठ दो हज़ार चौबीस तक आपने अप्लाई करना है, मतलब लास्ट डेट सोलह आठ दो हज़ार चौबीस बनती है, ठीक है। ऑनलाइन अप्लाई करना है, ये मैं आपको फर्दर तरीका बता देता हूँ, लेकिन मैं सबसे पहले आपको इसकी एडवर्टाइजमेंट बता दूँ। तो ये एडवर्टाइजमेंट है, ठीक है। पर्सनल बैंकर पोस्ट का नाम है, ऑफिसर ग्रेड आपको दिया जाएगा। देन ये आप नोट कर लें, क्वालिफिकेशन बैचलर डिग्री, जैसा कि मैं आपको बता चुका हूँ। एक्सपीरियंस इसमें ना फ्रेश कैंडिडेट्स वाले भी एलिजिबल हैं, ठीक है, मतलब अप्लाई कर सकते हैं। ये इन्होंने ना स्पेशली लिखा भी हुआ है, ठीक है। बाकी आपकी एज थर्टी फाइव ईयर्स से अबव नहीं होनी चाहिए। ये ना BOP ने इस बार स्पेशली मतलब आपको ऑफर दिया है, जैसा कि लास्ट टेलर में भी दी हुई है थर्टी, हालांकि नॉर्मल ट्वेंटी सिक्स तक होती है। तो बैंकिंग सेक्टर में एज का फैक्टर बहुत ज़्यादा मैटर करता है। तो जो जो कैंडिडेट्स भी एलिजिबल है ना, आपने लाजमी इस अपॉर्चुनिटी को अवेल करना है। अप्लाई के लिए आपने लाइक अगर मैं किसी भी पोस्ट पर इनमें से, ये सारी जॉब्स हैं, ठीक है, तो इनमें से किसी भी पोस्ट पर आपने अप्लाई करना है, <clears throat> उस पर आपने आ जाना है, ठीक है। तो आने के बाद ये देखिए लास्ट डेट लिखी हुई है, अप्लाई नाउ पर आपने इधर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने अभी जो इंटरफेस होने जा रहा है तो ऐसा इंटरफेस आपको मिल जाएगा। काफ़ी वीडियोस में आप, आपको प्रोसीजर बता चुका हूँ, लेकिन जिस स्टेप पर आपको प्रॉब्लम आती है ना वो है सीवी, और देन इसमें जो एकेडमिक क्वालिफिकेशन के हवाले से प्रॉब्लम आती है, ठीक है। तो एकेडमिक क्वालिफिकेशन में ना आपने सबसे पहले मतलब तीन सेट ऐड करने हैं। ये आपने मास्टर ऐड करना है, ठीक है। मास्टर ये देखिए आपने ना इसको सपोज कर लेना है, क्योंकि अगर ये आप नहीं ना सेलेक्ट करेंगे देन आपका अप्लाई नहीं होगा, ठीक है ना। इनमें से कोई भी मास्टर सेलेक्ट करने के बाद सेवन सेमेस्टर या जहाँ भी है ना उसको आपने सपोज कर लेना। अगर आपकी ग्रेजुएशन है, अगर अबव है फिर तो मतलब मसला ही नहीं ना, तो आपने मास्टर ग्रेजुएशन, ठीक है, और देन आपने इंटर, ये तीन आपने ना सेट एजुकेशन के ऐड करने हैं, फिर आपका अप्लाई होगा। इसी वजह से काफ़ी कैंडिडेट्स के मुझे ना लास्ट टेलर की पोस्ट पर जो मैंने वीडियो बनाई थी उस पर बहुत सारे कमेंट्स आए आप लोगों के, तो ये आपने मिस्टेक नहीं करनी। बाकी सीवी सीवी का साइज़ आपने नोट डाउन कर लेना है अकॉर्डिंग टू साइज़, उसको पीडीएफ में कन्वर्ट करके आपने देन अपलोड करनी है। पर्सनल में भी इंफॉर्मेशन आती है, लेकिन उसमें ना आपने अल्फ़ाबेट्स मतलब जिसमें जो एड्रेस ऐड करना है ना उसमें आपने कैपिटल वर्ड्स यूज़ करने हैं, ठीक है। देन जो उसमें न्यूमेरिक भी एक मतलब लाजमी जो आपके आईडी कार्ड पर मेंशन है ना कंप्लीट एड्रेस वैसे ही आपने ऐड करना है, फिर ही आपको पर्सनल इन्फॉर्मेशन में मतलब कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। ये दो तीन मिस्टेक्स है ना, आपने इन पर मतलब नोट डाउन कर लेना है ताकि आपको अप्लाई के दौरान प्रॉब्लम ना आए। नेक्स्ट ये कुछ आईबी के हवाले से जॉब्स हैं, इंटेलिजेंस ब्यूरो की जॉब्स, ठीक है, तो बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है। इनमें भी अगर आप एलिजिबल है ना तो आपने लाजमी अप्लाई करना है, क्योंकि क्योंकि ये देखें technician B P S fourteen, data entry operator, stenotypist G D eleven और O M B S eleven technician, ठीक है, डार्क रूम असिस्टेंट, ये सारी जॉब्स में आप एलिजिबल हैं, मतलब ये सारी जॉब्स में आप अप्लाई कर सकते हैं अगर आप क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया को फुलफिल करते हैं, ठीक है। तो मैं तो आपको सजेस्ट करूँगा अगर आप ग्रेजुएशन है ना तो आपने ये G D B S eleven और देन इसके अलावा डेटा एंट्री ऑपरेटर में तो लाजमी अप्लाई करना है, जी डी सेवन में भी कर दीजिएगा, ठीक है। अगर आपका ग्रेजुएशन है या इंटर है तो आप एलिजिबल अप्लाई कर सकते हैं। पोस्टें भी इसमें ये देखें जी डी सेवन की टू हंड्रेड सेवन, ठीक है, तो काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी है, आपने लाजमी अप्लाई करना है। अप्लाई के लिए ऑनलाइन है, सबसे पहले आपने इधर से साइन अप हो जाना है। साइन अप के बाद अपना अकाउंट बनाने के बाद फर्दर आपकी जो रिक्वायरमेंट है ना वो पर्सनल, एकेडमिक और एक्सपीरियंस की इन्फॉर्मेशन आपने ऐड करनी है, तो आपका अप्लाई हो जाएगा। आपने लाजमी इस अपॉर्चुनिटी को अवेल करना है, जो जो कैंडिडेट्स भी एलिजिबल हैं क्राइटेरिया को वो फुलफिल करते हैं, ठीक है। तो देन हम पीपीएससी पे ही अगेन मूव करते हैं। तो पीपीएससी में सबसे पहले मैं आपको ये चीज़ बता दूँ, ग्यारह तारीख को मतलब जो प्लानर अपडेट हुआ है ना, ग्यारह आठ दो हज़ार चौबीस को टेस्ट होने जा रहा है। ये आई थिंक दो हज़ार बीस में ये चीफ ऑफिसर म्यूनसिपल ऑफिसर की ना मतलब ऐड आई थी, तब वन ट्वेंटी फाइव पोस्टें थी, लेकिन अब इस पोस्टों की ना तादाद कम कर दी गई है। तो दो हज़ार बीस में इसका ऐड आया था, जिन जिन कैंडिडेट्स ने भी अप्लाई किया है ना, ये देखें आई थिंक सताईस हज़ार कैंडिडेट्स ने ना मतलब इसमें अप्लाई किया हुआ है। तो अगर आपने भी किया हुआ है तो ग्यारह आठ दो हज़ार चौबीस को ना इसका टेस्ट होने जा रहा है, ठीक है, इस संडे को। काफ़ी कैंडिडेट्स को इस पोस्टों का मैसेज नहीं आया, ऑलमोस्ट नहीं आया, ठीक है। तो अब जो जो कैंडिडेट्स भी मेरी वीडियो देख रहे हैं, आपने अप्लाई किया हुआ है ना, तो आपने लाजमी इस पोस्ट का टेस्ट देने जाना है। देखें बी पी एस सिक्सटीन आपको इसमें दिया जाएगा, बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है, पावरफुल जॉब्स हैं, ठीक है। तो लाजमी इस अपॉर्चुनिटी को अवेल कीजिएगा अगर आपने अप्लाई किया हुआ है, ठीक है। इसका syllabus pattern I think fifty percent GK था और ट्वेंटी परसेंट इसका इंग्लिश का पार्ट था, थर्टी परसेंट जो subject relevant like M B A, M B A, ठीक है, इन तीन पोर्शन पर मुश्तमिल इसका ना पेपर पैटर्न होगा। बाकी एडवर्टाइजमेंट इसकी I think मेरे पास होगी, तो जिसको चाहिए वो मुझे ना पर्सनली मतलब मैसेज इंस्टाग्राम पर कर दे, मैं आपको फॉरवर्ड कर दूंगा। देन बात करते हैं पीपीएससी के जो Literacy mobilizer के हवाले से। देखें पीपीएससी का जो मेन हेडक्वार्टर है ना, वहाँ के सोर्सेज के अकॉर्डिंग मैं बात करूँगा, ठीक है, क्योंकि वहाँ एक मेरा एक स्टूडेंट ही लगा लें, एक भाई भी लगा लें, ठीक है। तो वो उसने मुझे वैसे सुबह ही जब मैं ऑफिस में था ना, तो उसने मुझे मतलब मैसेज ही किया व्हाट्सएप पे कि सर Literacy mobilizer के हवाले से एक latest update है। तो मुझे उसने ये बताया है कि इसका जो आपको पता है ना, इसका जो केस अदालत में मतलब इन इन्हीं के डिपार्टमेंट के जो बंदे हैं, ठीक है, जो Literacy mobilizer ऑलरेडी पहले भर्ती हुए हुए हैं, वो एक्चुअली कॉन्ट्रैक्ट पे थे, तो उन्होंने ही केस किया था कि हमें सबसे पहले परमानेंट किया जाए, then again new literacy mobilizer को भर्ती किया जाए। तो केस यही था, ये केस अब फाइनलाइज मतलब कि इसको रिजॉल्व कर दिया गया है। ये पूरी यूट्यूब पर मैं ही आपको ये बात बता रहा हूँ। तो इस केस का अब फैसला मतलब हो चुका है। 157 सीट्स जो है ना वो डिपार्टमेंट को अलॉट कर दी गई हैं, जो कॉन्ट्रैक्ट पे थे उनको फाइनलाइज मतलब के रेगुलर कर दिया गया है, ठीक है। बाकी इसके अलावा जितनी सीट्स बनती हैं ना उन्हीं के अकॉर्डिंग, जैसे ये मैंने आपको अभी बताया ना म्यूनसिपल की कम कर दी गई हैं, अब Literacy mobilizer की पोस्टें भी कम कर दी जाएंगी, ठीक है। कुछ ही दिनों में कोरिजेंडम आपके पास आ जाएगा, ठीक है। और प्लानर के हवाले से, Literacy mobilizer के रिटन टेस्ट के हवाले से भी मैं आपको पहले भी बता चुका था कि Literacy mobilizer का लाजमी टेस्ट होगा, और अब कुछ ही दिनों में प्लानर अपडेट होने जा रहा है। Literacy mobilizer का बहुत जल्द पीपीएससी टेस्ट कंडक्ट करने जा रहा है, तो आपने अपनी प्रिपरेशन पर फोकस कर देना है। बाकी यार तैयारी के हवाले से आप माशाल्लाह से मेरी प्लेलिस्ट को वॉच कर रहे हैं, आप लोगों के इतने कमेंट्स आते हैं ना, डेली एक से दो बंदों का मतलब कमेंट्स आया होता है कि सर आपकी वीडियो की वजह से मैंने आपके चैनल से प्रिपरेशन की, तो मैंने फ़लान डिपार्टमेंट में मतलब टेस्ट क्लियर कर लिया, हत्ता कि भर्ती होने के भी मैसेज आ जाते हैं, ठीक है। तो दिल से आप लोगों का यार बहुत बहुत शुक्रिया, आप लोगों का इतना ज़्यादा प्यार। देखें मेरा अभी इस पर ना अभी ऑब्जेक्टिव पूरा नहीं हुआ इस चैनल पर, क्योंकि अभी मेरे प्लेलिस्ट के काफ़ी ज़्यादा पार्ट्स रहते हैं, क्योंकि मैंने ना दस से बारह जो दिन गुजरे हैं कोई वीडियो अपलोड नहीं की अपने चैनल पर। तो मैं वैसे सोशल मीडिया पर एक्टिव तो था, मार्केट में इतने ज़्यादा ऑनलाइन यूट्यूब पर मतलब तैयारी के हवाले से यार इतने ज़्यादा अकेडमीज़ ओपन करके बैठे हुए हैं, लोगों से दस दस पंद्रह पंद्रह हज़ार फीसें वसूल कर रहे हैं। हालांकि जिस कैंडिडेट्स ने पास करना है ना वो बगैर अकेडमी ज्वाइन किए भी कर सकता है, लेकिन मसला यही है कि हमें ना अच्छे से डायरेक्शन का पता ही नहीं है कि हमने कैसे वन पेपर एमसीक्यूज़ की प्रिपरेशन करनी है। तो मैं काफ़ी मैं उम्मीद करता हूँ जितने भी मेरे सब्सक्राइबर हैं जो मतलब कि पाँच से छः महीने या एक साल से मेरे चैनल से कनेक्टेड हैं, तो उनको तो पता होगा कि वन पेपर एमसीक्यूज़ होता क्या है, इनमें आपने किन किन एरियाज़ को कवर करना होता है। तो मेरा यही ड्रीम है यार, आपको कि, किसी भी एकेडमी की को ज्वाइन करने की ज़रूरत ना पड़े, क्योंकि मैं ये एक सिचुएशन जानता हूँ कि जब बंदा अपना ग्रेजुएशन कंप्लीट कर लेता है ना, तो उसके बाद अप्लाई करने के लिए फ़ीसें और देन मतलब तैयारी के लिए अगर किसी अकेडमी को ज्वाइन करना पड़े, बंदा पहले ही बेरोज़गार होता है, ठीक है, तो वो इतनी मतलब फ़ीसें घर वालों से भी मांगते हुए ना बंदे को शर्म आती है। तो ये सिचुएशन ना स्टूडेंट के लिए यार बहुत ज़्यादा टफ होती है। तो मैं अल्लाह से दुआ करता हूँ अल्लाह पाक किसी को भी ऐसी सिचुएशन से ना गुजारे।
तो दिल से दुआ है जो जो कैंडिडेट्स भी बेरोज़गार हैं अल्लाह पाक उनको अच्छा रोज़गार अता फरमाए। कमेंट सेक्शन में आपने आमीन लिख देना है। बाकी इंशाल्लाह जो मेरा ड्रीम है ना वो मैं बहुत जल्द अपना पूरा करूँगा। आप लोगों की अकेडमीज़ से जान छुड़ानी है। तमाम प्लेलिस्ट जब मैंने बना ली तो देन फिर आप लोगों के साथ मैं सिर्फ जॉब्स की अपडेट शेयर किया करूँगा और देन आपको प्रोसीजर बताकर आप लोगों को गाइडलाइंस उसकी तैयारी से रिलेटेड बता दिया करूँगा। तो सबसे पहले मैं प्लेलिस्टों को कंप्लीट कर लूँ। आप लोगों ने दुआ भी करनी है कि अल्लाह पाक मुझे हिम्मत दे, ठीक है, और अपनी ख़ास रहमत मेरे पे फरमाए। मैं आप लोगों के साथ जितना मतलब मेरे से पॉसिबल है ना मैं आप लोगों की मदद करता रहूँगा। ठीक हो गया, तो दुआ लाजमी कीजिएगा। बा, बाकी लव यू हो गया आप लोगों का यार, इतना ज़्यादा प्यार, तो दिल से आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। तो देन ये एक और चैनल वैसे बनाया हुआ है, वीडियोस कोई ख़ास इतनी मैं अपलोड नहीं इस पर करता। सुबह मॉर्निंग वॉक पे जब जाता हूँ तो कुछ क्लिप्स वगैरह मतलब यूट्यूब के हवाले से, ऑनलाइन अर्निंग के हवाले से ना मैं इधर अपलोड कर देता हूँ। तो अगर आपको कुछ इस चैनल पर ख़ास नज़र आए तो इसको भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो फिर भी कोई क्वेश्चन है इस वीडियो से रिलेटेड आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, मैं आपका लाजमी जवाब दूंगा। आखिर पर यही कि अल्लाह पाक आपको आपके हर नेक मकसद में कामयाब फरमाए। अल्लाह पाक हम सब पर अपनी रहमत का नज़ूल फरमाए। Thank you for watching, take care, अल्लाह हाफिज़।